नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे शुष्क कृषि और आर्द्र कृषि में अंतर। इससे संबंधित प्रश्न कक्षा बारहवीं विषय भूगोल में पूछे जाते हैं, इसलिए आपको ये वीडियो ध्यान से देखना चाहिए। और अगर मेरे वीडियो आपको अच्छे लगते हैं तो मेरा चैनल भी आपको सब्सक्राइब करना चाहिए और करिए ही, ठीक है ना। तो शुष्क मतलब क्या होता है? सूखा। और आर्द्र, आर्द्र मतलब क्या होता है दोस्तों? गीला। तो हम देखते हैं, वर्षा की कमी वाले क्षेत्रों में शुष्कता सहन करने वाली फसलें लगाई जाती हैं। अर्थात वे फसलें जो शुष्क स्थान पर भी लग जाती है, मतलब जो गर्म स्थान पर भी, सूखे स्थान पर भी आसानी से लग जाती हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? शुष्क कृषि वाली फसलें कहते हैं। उसे शुष्क कृषि कहते हैं। इसे बारानी या वर्षा जल पर आधारित कृषि भी कहा जाता है। ये जो शुष्क कृषि होती है दोस्तों, ये पूर्णतः वर्षा के जल पर ही निर्भर होती है। ये फसलें कम जल में भी उग जाती हैं। ये जो शुष्क कृषि वाली फसलें होती है दोस्तों, ये कम जल में भी उग जाती हैं, जैसे ज्वार, बाजरा, तिल, ठीक है ना। ये जो मध्य प्रदेश के कुछ इलाके हैं दोस्तों, वहां पर शुष्क कृषि ही की जाती है। वहां जब बारिश होती है तो वहां पर क्या होता है, पानी तो रड़क के चला जाता है, ठीक है ना, पठारों से इससे, लेकिन वो क्या बोल देते हैं, ज्वार और बाजरा बोल देते हैं, जो आसानी से उग आती है और उनको फसल या फिर खाद्य प्रदान कर देती है, मतलब पैसा और खाद्य प्रदान कर देती है। आर्द्र कृषि में देखते हैं, जिन भागों में वर्षा अधिक होती है वहां आर्द्र कृषि की जाती है। इस कृषि को जल की अधिक आवश्यकता होती है। इसमें दो या तीन फसलें ली जाती है, ठीक है ना। आर्द्र कृषि के तहत दो या तीन फसलें जाती हैं, जबकि इसमें तो एक ही फसल होती है। जैसे हम देखते हैं चावल, गन्ना। चावल में पानी चाहिए, गन्ने में पानी चाहिए, तो ये चावल गन्ने की खेती काय में आएगी? आर्द्र कृषि में। जबकि ज्वार बाजरा की खेती काय में आती है? शुष्क कृषि में आती है, ठीक है ना। उम्मीद है आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, समझ भी आया होगा। धन्यवाद।